अस्सलाम वालेकुम और ReviewsPK में खुशामदीद। मेरा नाम अमीर है और दोस्तों कल रात यानी कि 24 जून 2021 को microsoft ने अपने कीनोट इवेंट में windows 11 reveal किया, जो कि विंडोज़ 10 के ऊपर एक फ्री अपग्रेड होगा। और मैं जानता हूं कि इस पे ऑलरेडी बहुत सारे लीक्स और रूमर्स के आप वीडियोस देख चुके हैं, लेकिन हमारी आज की वीडियो में हम उन चीज़ों में बात करेंगे जो microsoft ने एक्चुअली खुद अनाउंस की हैं। और बाय the way इनका कीनोट थोड़ा इमोशनल टाइप का इनने बनाया था, शुरू में पगले रुलाएगा टाइप की वाइब्स आ रही थी। लेकिन हमारी आज की वीडियो में हम बात करेंगे Windows 11 में क्या कुछ नया है, कौन से वो फीचर्स हैं जिनका आपको पता होना चाहिए। और बाय the way Windows 11 की एक बहुत ही स्पेशल बात है जो कि टाइटल देख के आप समझ गए होंगे कि Windows 11 में आप Android की ऐप्स भी चला सकेंगे। इस पर वीडियो में आगे चल के बात करेंगे। पहले मैं एक ऐसी ऐप के बारे में बात करना चाहता हूं जो कि मैं खुद पर्सनली भी यूज़ करता हूं और इसके ज़रिए मैंने शॉपिंग करके बहुत सारी सेविंग्स भी की हैं। इस ऐप का नाम है सेवियर ऐप। सेवियर पाकिस्तान की सबसे पहली और ओनली CASHBACK ऐप है और अब आपको ऑफर कर रही है हज़ारों रुपए के CASHBACK जब आप इसके ज़रिए कुछ भी खरीदें, चाहे ग्रोसरीज हों या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स। अब ब्रांड और बैंक के डिस्काउंट्स के साथ साथ आपको मिले हजारों रुपए के कैशबैक्स, मतलब कि सेवियर से कुछ भी खरीदने पे आपको पैसे वापस मिलते हैं। यानी कि जैसे ही आपका सेवियर ऐप पे कोई ऑर्डर कंप्लीट होगा तो आपके वॉलेट में CASHBACK के पैसे जमा हो जाएंगे और फिर इस पैसे को आप वसूल कर सकते हैं बजरिया बैंक ट्रांसफ़र या फिर किसी भी डिजिटल वॉलेट में, जैसे कि जैज़ कैश या फिर ईजी पैसा। और सेवियर ऐप में CASHBACK पे कोई लिमिट नहीं है, आप जितना ज़्यादा इससे खरीदेंगे उतना ही ज़्यादा CASHBACK आपको मिलेगा। और जैसा कि आप देख सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ साथ सेवियर ऐप में बहुत सारी दूसरी कैटेगरीज भी हैं और बहुत सारे ऑनलाइन शॉपिंग के प्लेटफॉर्म्स भी हैं। ये CASHBACK आपको on top of brand discounts मिलेगा। और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आप लोगों के लिए एक रेफरल लिंक छोड़ रहा हूँ और इस लिंक को इस्तेमाल करके हज़ार रुपये या उससे ऊपर की शॉपिंग पे आप लोगों को वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ यानी कि डेढ़ सौ रुपये का CASHBACK मिलेगा। तो इंतज़ार किस बात का, अभी इसी वक्त अपने फ़ोन पे सेवियर ऐप डालें और अपनी शॉपिंग पे CASHBACK हासिल करें। और अब बात करते हैं Windows 11 पे। तो मेरे ख्याल में Windows 11 के साथ Microsoft डेस्कटॉप और मोबाइल कंप्यूटिंग के बीच एक ब्रिज बनाना चाह रही है, which makes sense क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं microsoft के पास एक पूरी सरफेस लाइनअप है और वो सारे टच इनेबल्ड डिवाइसेस हैं। Windows 11 के साथ जो सबसे पहली चीज़ आप नोटिस करेंगे वो है इसका NAYA LOOK। तो यहाँ यूज़र इंटरफेस को अपडेट किया गया है और एक नया सेंट्रलाइज स्टार्ट मेन्यू दिया गया है। इसे अगर आप चाहें तो लेफ्ट अलाइन भी कर सकते हैं पहले की तरह, लेकिन अब स्टार्ट मेन्यू का डिफ़ॉल्ट एक्सपीरियंस सारा सेंट्रलाइज्ड है और इसमें आपकी सारी ऐप्स टाइल फॉर्मेट में होंगी। नीचे कुछ रिकमेंडेशंस भी दी गई हैं रिसेंटली यूज्ड ऐप्स की। इसके साथ साथ कुछ नई एनिमेशंस हैं, नई थीम्स हैं, विंडोज़ के कॉर्नर्स को राउंडेड कर दिया गया है और इंटरफेस के लेफ्ट साइड पे जब आप स्वाइप करेंगे तो ये ग्लास इफेक्ट वाला टैब है जिसमें आप विजेट्स रख सकते हैं, तो वेदर, कैलेंडर और टू do list वगैरह। अब इन कॉस्मेटिक चेंजेस के साथ साथ बकौल microsoft Windows 11 में कुछ परफॉर्मेंस में भी इंप्रूवमेंट्स की गई हैं, तो इसको ज़्यादा तेज़ बनाया गया है, स्लीप टू वेक ज़्यादा तेज़ कर दिया गया है, विंडोज़ हेलो को तेज़ किया गया है, ब्राउजिंग की स्पीड भी बढ़ा दी गई हैं। लेकिन यकीनन इन चीज़ों को हम चेक करेंगे जब Windows 11 पूरी तरीके से रोल आउट हो जाएगा तो। लेकिन मेरे ख्याल में फंक्शनैलिटी के लिहाज से जो Windows 11 में सबसे बड़ा चेंज किया गया है वो है snap layouts. माजी में Windows 10 में हम Windows को साइड बाय साइड ओरिएंटेशन में इस्तेमाल कर सकते थे और ये एक बहुत ही यूजफुल फीचर था मल्टीटास्किंग और प्रोडक्टिविटी के लिए। लेकिन Windows 11 में इस फीचर को और भी डेवलप कर दिया गया है। snap layouts एक नया मल्टीटास्किंग एक्सपीरियंस है जिसमें आपके पास प्रीसेट मल्टी विंडो लेआउट्स होंगे जो कि आपके डिवाइस की स्क्रीन के हिसाब से होंगे, तो आप एक साथ बहुत सारी ऐप्स में काम कर सकते हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि Windows 11 आपके इन एप्लीकेशंस के लेआउट्स को याद रखता है और इनके snap groups बना देता है। तो अगर काम करते करते मिसाल के तौर पे आपको कोई नोटिफिकेशन आती है तो आपका पूरा स्नैप लेआउट एक snap group बन के मिनिमाइज हो जाएगा। या इससे भी ज़्यादा यूजफुल, अगर आप एक एक्सटर्नल डिस्प्ले पे स्नैप लेआउट इस्तेमाल कर रहे हैं और आप अपना लैपटॉप डिस्कनेक्ट करते हैं तो अगेन ये स्नैप लेआउट एक snap group बन जाएगा और जब आप अपना लैपटॉप रिकनेक्ट करेंगे तो आपको अपनी सारी ऐप्स उसी लेआउट में मिलेंगी जैसी पहले थी। बहुत खूब। और ये स्नैप लेआउट्स का फीचर Windows 11 के लिए इतना सेंट्रल है कि इन्होंने अपनी कीनोट में भी और अपनी सारी मार्केटिंग मटेरियल्स में भी इसे सबसे ऊपर रखा हुआ है। अब जैसा कि आप जानते हैं, पिछले साल के पेंडेमिक की वजह से बहुत से लोगों का वर्किंग रूटीन चेंज हुआ है और लोग अब ज़्यादा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करते हैं, वर्क फ्रॉम होम करते हैं। और इसी को देखते हुए microsoft ने Windows 11 में अब टीम्स ऐप बिल्ट इन कर दी है, जिससे आप चैट, वॉइस कॉल्स और वीडियो कॉल्स कर सकेंगे। ये किसी भी लिहाज से ग्राउंड ब्रेकिंग फीचर नहीं है। हम ऑलरेडी जूम और स्काइप, जिसे microsoft खुद ओन करती है बाय the way, इन सारी ऐप्स के ऑलरेडी आदी हो चुके हैं। लेकिन मेरे ख्याल में देर आए दुरुस्त आए और Windows के अंदर ही नेटिवली एक ऐसी ऐप बिल्ट इन होना जिससे आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकें, वो मेरे हिसाब से एक यूजफुल फीचर है। अब मैंने आपको वीडियो के इंट्रो में बताया था कि Windows 11 को डिज़ाइन किया गया है डेस्कटॉप कंप्यूटिंग और मोबाइल कंप्यूटिंग को ब्रिज करने के लिए। तो यहाँ मोबाइल कंप्यूटिंग और टच इनेबल्ड डिवाइसेस के लिए भी Windows 11 को ऑप्टिमाइज किया गया है, स्मूथनेस बेहतर कर दी गई है, एनिमेशंस बेहतर कर दी गई हैं और अब Windows 11 में स्टाइलसेस के लिए भी हैप्टिक फीडबैक की फंक्शनैलिटी डाली गई है, जिससे कंपैटिबल स्टाइलसेस में आपको हैप्टिक फीडबैक मिलेगा लिखते हुए, तो आप वाइब्रेशंस वगैरह फील कर सकेंगे। अब आगे बढ़ के अगर बात करें कुछ गेमिंग एनहांसमेंट्स की, तो पहले तो आपको ये बताता चलूँ कि मैं किसी भी लिहाज से पीसी गेमर नहीं हूँ, लेकिन यहाँ भी Windows 11 में कुछ इंप्रूवमेंट्स की गई हैं। तो इसमें आपको ऑटो एचडीआर के साथ बेहतर ग्राफिक्स मिलेंगे और ये ऑटो एचडीआर microsoft के एक्सबॉक्स से यहाँ लाया गया है। फिर इसमें डायरेक्ट स्टोरेज टेक्नोलॉजी भी डाली गई है ज़्यादा तेज़ ग्राफिकल रेंडरिंग के लिए। लेकिन मेरे ख्याल में Windows 11 का जो सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग फीचर है वो है ANDROID APPS का सपोर्ट। अब ये स्ट्रिक्टली स्पीकिंग नेटिव सपोर्ट नहीं है, क्योंकि इसे किया जा रहा है microsoft स्टोर और अमेज़न के ऐप स्टोर को इंटीग्रेट करके। तो आपको ANDROID ऐप चलाने के लिए उन्हें अमेज़न के ऐप स्टोर से डाउनलोड करना होगा और इंटेल ब्रिज टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए Windows 11 उन ऐप्स को भी चला सकेगा। और बेस्ट बात यह है कि आप इन ANDROID APPS को भी अपनी नॉर्मल ऐप्स की तरह स्टार्ट मेन्यू में रख सकेंगे, मिनिमाइज कर सकेंगे और इवन अपने snap layouts और snap groups में रख सकेंगे। बहुत ही आला। लेकिन यहाँ ये सवाल ज़रूर खड़ा होता है कि क्या विंडोज़ में आप ए पी केज इंस्टॉल कर सकेंगे? मुझे नहीं लगता कर सकेंगे, क्योंकि अमेज़न ऐप स्टोर को इंटीग्रेट करके किया गया है। साथ ही साथ क्योंकि ये इंटेल ब्रिज टेक्नोलॉजी है, कुछ लोग ये भी सवाल कर रहे हैं कि क्या ये A M D based computers पे सही चलेगी या नहीं। यकीनन ये तो हमें आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन मेरे हिसाब से ANDROID APPS की बिल्ट इन फंक्शनैलिटी बहुत ही यूजफुल फीचर है, क्योंकि अब आप अपने डेस्कटॉप के ऊपर टिकटॉक, इंस्टाग्राम और सारी पॉपुलर ऐप्स चला सकेंगे। अब अगर बात करें कुछ मिनिमम रिक्वायरमेंट्स की, तो Windows 11 सिर्फ 64 बिट वर्जन में होगा, कोई 32 बिट वर्जन नहीं है। प्रोसेसर 1 गीगाहर्ट्ज़ या फास्टर और दो कोर्स या ज़्यादा हो, साथ में चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी स्टोरेज और भी कुछ मिनिमम रिक्वायरमेंट्स हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा अगर आप उनमें इंटरेस्टेड हैं। अब मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया था कि Windows 11 एक फ्री अपग्रेड होगा उन लोगों के लिए जिनके पास विंडोज़ 10 की एक जेन्युइन कॉपी है। ज़ाहिर है इसमें आपको कंपैटिबिलिटी देखनी होगी कि आपकी मशीन भी कंपैटिबल हो Windows 11 के साथ। और अगर बात करें रोल आउट की, तो microsoft ने कोई स्पेसिफिक डेट नहीं दी है, बस कहा है कि हॉलीडे सीजन, जिसका मतलब है नवंबर 2021 से इसका रोल आउट शुरू हो जाना चाहिए और फिर ये रोल आउट 2022 में भी कंटिन्यू रहेगा। और एक बार ये लॉन्च हो जाएगा तो यकीनन मैं आपके लिए लाऊंगा इसका एक फर्स्ट लुक। अगर उससे पहले आप Windows 11 की कोई और वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं कोशिश करूंगा इसकी I S O download करके आप लोगों को इसका एक फर्स्ट लुक दूं, क्योंकि इसकी I S O leak हो चुकी है। मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा। अगर कोई और थॉट्स हों, फीडबैक हो या सवालात हों Windows 11 के बारे में, वो भी मैं जानना चाहता हूँ। वीडियो पसंद आए तो इस पर लाइक देना ना भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। देखने का बहुत शुक्रिया। इस वीडियो में इतना ही। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।